एक बार एक वेक्ति ने लियो टॉलस्टाई जो की वार एंड पीस जैसे परसिद पुस्तक के लेखक थे उनसे पूछा कि महोदे जीवन क्या है उन्हों ने एक चन उस वेक्ति की ओर देखा फिर कहा एक बार एक यात्री जंगल से गुजर रहा था अचानक एक जंगली हाथी उसकी तरफ जप्टा बचाओ का अन्य कोई उपाए न देखकर वह रास्ते के एक कुए में कूद गया कुए के भीज में बरगत का एक मोटा पेड था यात्री उस पेड की जटा पकड़ कर लटक गया कुछ देर बाद उसकी निगाह कुए में नीचे की ओर गई नीचे एक विशाल मगरमच अपना मूँ फाड़े उसके नीचे टपकने का इंतिजार कर रहा था डर के मारे उसने अपनी निगाह उपर कर ली उपर उसने देखा कि सहद के एक छटे से बूंद बूंद मधू टपक रहा था स्वाद के सामने वह भय को भूल गया उसने तपकते हुए मधू की ओर बढ़कर अपना मूँ खोल दिया और तन्नीन होकर बूंद बूंद मधू पीने लगा परन्तु यह क्या उसने आश्चरे चकित होकर देखा कि वह जटा के जिस मूल को पकड़कर लटका हुआ था उसे एक सफेद और एक काला चुहा कुतर कुतर कर काट रहे थे प्रस्न करता की प्रस्न सूचक मुद्रा को देखकर लियो टॉल स्टाई ने कहा नहीं समझे तुम उसने कहा आप ही बताईए तब वे समझाते हुए उससे बुले वह हां थी काल था मगर मच्छ मृत्यु थी मधु जीवन का रस था और काला तथा सफेद चुहा रात वद दिन इन सब का समलित नाम ही जीवन है मित्रों इस प्रेरक प्रसंग से जही तात परे है कि वर्तमान में हमारा जीवन सिमित समय तक के लिए है और हमें इसकी डेड्लाइन भी मालूम नहीं है फिर भी हम किसी प्रकार के भय से मुक्त रहकर अपने निर्धारित कामों में आनंद पुरुवक तनलीन रहें इसी का नाम जीवन है जो मधुरस से परिपुर्ण है याद रखें हर एक के जीवन में सुख और दुख दोनों आते हैं जैसे कि समुद्र में ज्वार भाटा हमें चाहिए कि इन दोनों को एक संभाव में लेते हुए समय का आदर करें यानि इसका एक जन भी व्यर्थ न जाने दें अगर कोई यह कहे कि अभी मेरी यूथ एज है चालिस पचास का होने के बाद मैं जीवन के प्रती गंभीरता से सोचूंगा तो यह उसका कोरा भ्रम है क्योंकि जीवन तो जन से ही चलता आ रहा है महान वेक्तियों की जीवनियां बताती है कि वेक्ति के जीवन का मुलिक उसकी लंबी उम्र से नहीं बलकि उसके क्रतियों से आका जाता है यहां कुछ ऐसे वेक्तियों के उदाहरन हैं जो चलिस पचास की आयू से उपर नहीं पहुँचे और वे अपनी महान क्रतियों तथा उपलब्धियों के द्वारा विस्व में अपना नाम छोड़ गए जैसे भार्तेंदू हरिस्चंद्र, स्वामी विवेकानंद, स्वामी संकराचारे, जैसंकर प्रसाद, लाला हर्द्याल, जॉन किट्स, बीबी सैली, फ्रेंच दार्षिनिक पास्काल, जॉन एफ केनेडी, इत्यादी, मानो जीवन बार बार नहीं मिलता है अतह इस सिमित जीवन में हम ऐसे परसंसनिये कारे करके, अपने अमिट छाप यहां छोड़ सकते हैं, ताकि आगे चल कर दूसरे लोग उनसे प्रेरना लेते रहें मित्रो मुझे पूर्ण विश्वास है, किया जानकारी आपको जरूर अच्छी लगी होगी, धन्यवाद